तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानिकी 19 अगस्त के important current affairs को तो इस प्रस्ण में आपसे पूछ रहे हैं हाली में किस भारते को विश्व एथलेटिक्स के चार उपाध्यक्षों में से एक के रुप में चुना गया है तो आंचरोगा आदल सुम्रेवाला अब ये आदल आपने पहले भी सुन रखाए कौन है ये तो ये Athletics Federation of India के अध्यक्ष हैं वर्तमान में और अभी इनी को World Athletics के चार उपाध्यक्षों में से एक के रुप में चुना गया है जो Global Track and Field प्रबंधन संगठन में किसी भी भारते का सबसे उचा पद है तो इने चार सालों के लिए चुना गया है देखो भारते Athletics Federation की बात हुई Athletics Federation of India इस्तापना होती 1946 में नई दिली में मुख्याले है अपने का अध्यक्ष आदल सुम्री वाला है लेकिन अगर World Athletics की बात करे तो World Athletics की बात करे तो इस्तापना इसकी होती है 1912 में Headquarter मुनाकों में है और इसके प्रसिरें सेबेस्टियन को है और इसके चार उपाध्यक्षों में से एक भारतिय बने है उनका नाम अदल सुम्री वाला है एक World Athletics डेबी होता है यह हम साथ मई को मनाता है बाकी और भी मैं आपको नाम याद दिलाऊँगा जो भी न्यूज में थे जैसे कि गंजा कमला विराओ गंज International Health Authority के यह अध्यक्ष बने तो यह नाम भी ध्यान रखना बढ़ते हैंगे चलिए फिर बताईए अभी श्री हरी कोटा से लौंच होगा दुनिया का पहला 3D रॉकेट नाम पूछ रहे हैं उस रॉकेट का नाम बताओ तो आंसर होगा अगनी बान तो रॉकेट का नाम है रिक्षकेंदर से लौंच किया जाएगा और ध्यान से सुनना अगर यह रॉकेट सपलता पूर्वा धरती के लोवर और्बिट में पहुंसता है तो यह जो अगनी कूल कॉस्मोस नाम की जो यह स्पेस कमपनी है यह देश की दूसरी प्राइवेट रॉकेट फेचने वाली क कमपनी बन जाएगी अच्छा अब आप लोग जरूर सोचेंगे कि अगर यह दूसरी प्राइवेट कमपनी बनेगी ऐसा करने वाली तो पहली कौन सी थी फिर तो पहली थी स्काइरूट एरोस्पेस बाकी अगनी बान रोकेट की बात करें तो यह सिंगल स्टेज का रोकेट है और इसके इंजन का नाम है अगनी लेट इंजन यह इंजन पूरी तरह से 3D प्रिंटेड है और यह जो अगनी बान रोकेट है इसकी कैपेसिटी की बात करें तो 100 किलो ग्राम तक के सेटेलाइट को धरती से उसकी निचली ओर्बिट जो लोवर ओर्बिट है निचली है वहाँ पर स्थापित करने में यह सक्षम है देखो इस कंपनी की बात करें जो यह अगनी कूल कॉस्मोस स्पेस स्टार्ट अप है इसकी स्थापन हुई थी 2017 में इसका है डिकवाटर आपको पता ही लग गया चेन्ने में है साथ मैं आपको बता दू जो आनंद महिंद रा अगर आपसे पूछा जाए कि किस राज्य में दुनिया का पहला 3D printed मंदिर बनाया जा रहा है तो आंसर होगा तेलंगना में तेलंगना के सिध्धी पेट में अगर पूछे भारत का पहला 3D printed post office का पे बन रहा है तो आंसर होगा बंगलूरू में और निर्मुला सिता रमन जो हमारी वित्यमंत्री इनोंने किस IIT में भारत के पहले 3D printed घर का उदगाटन किया था IIT मदराज आपको याद है इस सुरूर ने अपना सबसे छोटा rocket launch किया था उसका नाम क्या था SSLVD2 मतलब Short Satellite Launch Vehicle कहा से launch किया था सतीश थवन अंतरिक्ष केंदर से ही और भारत का प और अगर पूछे कि भारत का पहला नीजी तोर पर क्रायोजैनिक रॉकेट इंजन का परिक्षन किया गया उसका नाम क्या था उसका नाम था धवन वन पढ़ाया आपने इसकी बारे में अच्छा यूं बताओ इस रो जो है ये छोटे उपग्रहों के प्रक्षेपन के का सूर्य मिशन कौन सा है आदित्य ल-1 तो इसे लॉंच करेंगे हम किसे PSLV C-57 रोकेट से और रोकेट तो ये भी पूछ सकते हैं कि अभी हमारा जो चंद्र 3 मिशन था यानि कि चंद्रियान 3 इसको अभी हमने 14 जुलाई को लॉंच किया था किस रोकेट से LV M-3 M-4 रोके तो हर साल 19 अगस्त को World Humanitarian Day के रूप में मनाया जाता है अब अगर बात करें कि 19 अगस्त को ही क्यों मनाते हैं तो 19 अगस्त 2003 को इराग की केपिटल बगदाद में United Nation के मुख्याले पर हमला हुआ था जिसमें 22 कर्मचारी मारे गए थे तो उसके बाद 2008 में United Nation महासबा ने 19 दे है जो आपको confuse कर सकता एक्जाम में वो है मानवधिकार दिवस Human Rights Day यह है मानवतावादी दिवस World Humanitarian Day तो Human Rights Day कब मनाते हैं 10 December को मनाते हैं यह आप ध्यान रखना चलो फिर अगस्त के Important Days को एक बार रिवाइस करते हैं 1 अगस्त को Muslim महिला अधिकार दिवस मनाया 1 अगस्त क World Wide Web Day था एक से लिके 7 अगस्त को आपने विश्व इस्तनपान सपता भी मनाया यह भी ध्यान रखना 2 अगस्त को Earth Overshoot Day 6 अगस्त को हिरोशिमा Day 7 अगस्त को National Handloom Day 9 अगस्त को नागा साकी Day और विश्व आदिवासी दिवस 10 अगस्त को World Lion Day 12 अगस्त को World Youth Day और World Elephant Day 13 अगस्त को अपने विभाजन विश्व का दिवस के रूप में मनाया था तो यह अगस्त के Important Days इनको ध्यान रखना बढ़ते आगे फिर बताईए अभी हाली में भारत ने वास्तविक समय में बाड़ अपडेट के लिए एक application को launch किया उसका नाम बताओ तो आंसर होगा flood watch तो अभी भ राजवार बाड़ पूरवा नुमान 24 घंटे तक या बाड़ सला 7 दिन तक दे सकता है अचा एक प्रशन में आपसे पूस्ता हूँ कि अभी कुछ महीने पहले की बात है वर्ल्ड बैंक ने किस राज़े की बाड़ परबंदन परियोजिना के लिए 108 मिलियन डॉलर के लोन क को मनजूरी दी थी तो इसका उत्तर याद रखना असम को असम सरकार को बढ़ते आगे चलिए फिर बताईए हाली में लावारिस जमाओं को ट्रेक करने के लिए आरबियाई ने किस नाम से पोर्टल लॉंच किया तो आंसर होगा उधगम तो अभी आरबियाई ने कई बैंक के उपयोग के लिए डेवलप किया गया है ताकि उन्हें एक ही इस्तान पर कई बैंकों में अपनी बिना क्लेम हुई राशी की जानकारी हो सके है अब आरबियाई ने लॉंच किया तो इसके बारे में जानते हैं रजर बैंक ऑफ अंडिया भारत का सेंट्रल बैंक अब इनको गवर्नर ऑफ दे एर का वार्ड भी मिला था गवर्नर से दो नाम और याद आएंगे पहले ब्रेटिश गवर्नर का नाम ओसबॉर्न स्मित है पहले इंडियन गवर्नर का नाम सीडी देशमुक है और यह आपको लोगों दिख रहा है इसमें एक पेड है जिसे के अनवर है रोयल बंगाल टाएगा और अभी आपने पड़ा था आर्बियाई ने यूपी आई लाइट के लिए प्रती लेंदिन की सीमा को 200 रुपे से बढ़ा के 500 रुपे कर दिया अभी आर्बियाई के नए डेपूटी गवर्नर बनेते स्वामिनाथन जानकी रमन और खान रखना ये पॉइंट्स बढ़ते आगे चलिए फिर बताईए अभी हाल में किसने जॉर्डन में आयो जित अंडर ट्वन्टी महिला विश्व कुष्टी चेंपेंशिप में स्वन्न पदक जीता तो आंसर होगा प्रिया मलिक बात कर रहे हैं यहां पे अंडर विश्व चेंपेंशिप में गोल्ड जीतने वाली वे भारत की दूसरी महिला पहलवान बन गई हैं अब आप कहोगे यह दूसरी बन गई तो पहली कौन थी तो उनका नाम था अंतिम पंगाल एक्चुली में वो 2022 में कुष्टी में जूनियर विश्व खिताब जीतने वाल भारत की पहली महिला बनी थी और प्रिया मलिक की बात करें तो अभी इन्होंने 76 किलोग्राम फ्री स्टाइल केटेगरी में फाइनल में जर्मनी की लौरा सेलीन को हराया है और कुष्टी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्ण में आपको बताऊंगा कि अभी एश्या की केपिटल अस्ताना में इसमें भारत का एक मातर गोल्ड हमने जीता था किसने जीता था अमन सहरावत ने जीता था 57 किलोग्राम केटेगरी में वैसे तो भारत ने टोटल 13 मेडल जीते थे लेकिन एक गोल्ड था तो वही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और ये अभी 2023 की ही बात है वैसे आपको बता दू इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन जिसका हेड़कॉर्टर है लोजैन स्वेजलेन में इसके अध्यक्षे मोहमद जलूद और इंडियन वेटलिफ्टिंग फेडरेशन के अध्यक्षे सहदेव यादव ध्यान रखना ये बढ़ चीज है तो अध्यान से सुनो तो अभी करनाटक जरकार ने कामकाजी माताओं के बच्चों के लिए 4000 ग्राम पंचायतों में ये कुसीना माने इस्थापित करने की योजना की गोशना की है ये तो हो गई न्यूज अब बात करें कुसीना माने क्या है इसका मतलब होता है बा आमीन रोजगार गारंटे अधिनियम यानि की मन्रेगा में काम करती है और केवल वो ही नहीं उनके साथ साथ उस एरिया के आसपास रेने वाली जो भी माताए हैं उनके लिए भी ये डे केर सेंटर होगा वो भी याँपे अपने बच्चों को छोड़ करके काम पे जा यहीं पर आपको इनफॉसिस का विप्रो का हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड का और इस्रो बगेरा का हैड़क़र मिलेगा मुख्यमंत्री कौन है तो सिद्धा रमया है गवर्नर है थावरचंद गेलोड अभी आपको याद है जीलो से खर पतवार को हटाने के और सबसे जदा आपको टाइगर तो पता है ना कहां पर है मध्यपरदेश में हैं दूसरे नंबर पर करनाटक में हैं लेकिन हातियों के मामले में करनाटक टॉप पर है और याद रखना भारत में पहली बार पांच वा विश्व कॉफी सम्मेलन का आयोजन होने जा रहा है वो भी कहां पर बंगलूरू में इसमें ब्रेंड अमबेश्डर कौन बनेंगे रोहन बोपनना जो जिनका संबन टैनिस से है ये चुपारिस्तम प्रशन है इसको ध्यान रखना और अभी वर्ल्ड सिटीज कल्चर फॉरम में शामिल होने वाला पहला बारतिय शेर कौन सा ब अभी 76 नंबर की संतोष ट्रोफी को जीता था करनाटक ने मेगाले को रहा करके और दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉरम ये बनाए करनाटक के हुबली में जो शिरी सिद्ध रुदा रेलवे स्टेशन है वहाँ पे जिसकी लंबा ये पंदरा सो साथ मीटर तो दूती चंद का संबन्द किस राजे से है तो आंसर होगा उडिसा दो दूती चंद वे उडिसा की रहने वाली है और वे भारत की सबसे तेज महिला एथलीट और राष्ट्र हंड्रेड मिटर रिकॉर्ड धारक के रुप में प्रसिद भारत्य फर्राटा धावी का दूती च गई जिसके कारण उन पे चार साल का प्रतिबंद लगा दिया गया यह बहुत बड़ी बात है इनके लिए इन्होंने भारत के लिए काफी मेडल जीते हैं काफी रिकॉर्ड इन्होंने बनाए लेकिन इसके बाद डॉपिंग टेस्ट में पॉजिटिव आना और चार साल का प्रतिबंद लगना तो आपको इनके बारे में पता होना चीए डॉपिंग का मतलब अगर किसी को नहीं पता तो मैं हलका सा बता दूँ आपको अगर आप खिलाडी हैं तो वहाँ पे क्या होता है कुछ प्रतिबंदित दवाई होता है जिससे स्टेरोइट्स बोला जाता है वह आपकी शमता को बढ़ा देते हैं इंस्टेंटली जिससे आप अच्छा परफॉर्म कर पाते हो तो स्पोर्ट्स यानि की खेल के शेत्र में ऐसी दवाओं पे प्रतिबंद लगाया जाता है अगर आप ऐसी दवाओं का इस्तमाल करते हो तो फिर आपके खिलाफ लुगाई जिसमें जैसे कि आप पर बैन लगा दिया बैन ही लगाते हैं और बैन लगाने से खिलाडी का मतलब वी समझ लो करियर लगबग खतम हो जाता है चार चार पाट-पाट साल के बैन लग जाते हैं फिर आपने जो भी मैडल जीते होंगे अतीत में पास्ट में फिर पर शक की निगाहों से देखा ज़ता है कि यार मतलब भी तो cheating करकि लाया होगा जैसे कि नहीं होता कि exam में आपने टॉप करा टॉप करा एक बार cheating चिट मिल गए आपके पास cheating या चिटट करते हो आप तो फिर आप पर बैन लगा दिया जाता है, कि चार साल तक आप कोई भी एक्जाम नहीं दोगा, मतलब एक सपोस वो एक उधारन किसी पर लगा दिया जाता है, तो फिर बाद में पब्लिक उसके आसपास की रहने वाली सब सूस्तिया रहे हैं, बच्पन में हम तो सोते हैं, ट काम सोप रखा है नाडा को, और दुनिया में इसकी जो मेन एजनसी है, उसका नाम है वाडा, वर्ल्ड एंटी डॉपिंग एजनसी, और नाडा का है नहीं दिल्ली में है, जबकि वाडा का है, मौन्ट्रियाल का नाडा में है, तो यह ध्यान रखना बढ़ते हैं के, अभी ह प्रिकेट में डेब्यू किया था सन दोजाराट में, लेकर अभी सन्यास ले लिया, तो इनका नाम ध्यान रखना, पाकिस्तान के हैं, बढ़तियां के, फिर आपको बताना है, अभी हाली में किसने UEFA Super Cup 2023 को जीता, तो आंसर होगा, मैंचेस्टर सिटी ने, तो यहां बात कर UEFA Super Cup हो जाते हुए संबन्द इसका फुटबॉल से है, तो आज की फटावर्ड वाली सिरीज में मैं आपके लिए लेकर कर आया हूँ, जो भी सालबर में important सप्ता है, जो week हम मनाते हैं न, बढ़ी डेश तो पढ़ते ही रहते हैं, हम बीच बीच में को important week आता है, तो मैं करके आगया आपके सामने है, हमेशा की तरह, पहले मैं आपका test लेना चाहूँगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्रशन है, वीडियो को आप pause करो, आराम से समय ले करके answer लगाओ, फिर मैं आपको answer बता देता हूँ, आप देखना आपके कितने प्रशने सही गए और कितने कलत, तो पहला प्रशन आप से पूछा, सडक सुरक्षा सप्ता, या आपने 11 से लेके 17 जन्वरी तक मनाया, राष्ट्र उत्पाधकता सप्ता मनाया गया 12 से लेके 18 मार्च तक, राष्ट्र पोशक सप्ता, ये 1 से लेके 7 सप्तेम्भर तक, विश्व इस्तनपात्म स मैं आज आप से नहीं कूँगा कि मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बता हो कितने प्रश्वन आतenario कि सही रहाए ज्यादत तर आपके गलती होंगे, कोई बात नहीं, अभी तक आपने शायद एक साथ इने पढ़ा भी नहीं होगा कहीं, लेकिन अब मैंने आपको बता दिया है ना, तो आप इनको नोट कर लेना कहीं पर, और ध्यान रखना, चलो आप मैं कलका रिविजन कराता हूँ आपको फिर पुछा अभी अबुआ आवास योधन शुरू की, चारखंड ने, फिर पुछा अभी दोजा 24 में बहुर आश्ट्रे अभ्यास, तरंग शक्ति का आयोजन किसके द्वारत किया जाएगा, भारते भायू से ना, फिर पुछा किस शहर में भारत और दक्षिन एशिया का पहला नाइट स्ट्रेट रेसिंग सर्किट होगा, चैन्नाई में, फिर पुछा भारत का पहला ड्रोन परिक्षन केंदर की सराज्य में खुलेगा, तमिल लाडू, फिर पुछा CSIR, NBRI ने नमो एक सुआट लॉंच किया, क्या है ये, कमल का फूल, फिर पुछा भी नशिल का निदन होगा, नाम बताओ, विएस अरुना चलम, वीडियो भी भी लाइक नहीं किया, तो लाइक कर देना, और शेयर भी कर देना, अभी कल का हमवर्क प्रशन देखते हैं, तो कल के वीडियो में आप से पुछा गया था कि Director General of Geological Survey of India कौन बने तो आंसर होगा, जनारदन प्रशाद, आप सभी ने प्रशन का बिल्कुल सही उत्र दिया है, अब ये रहा आज का आपका हमवर्क प्रशन,